हे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई आप लोग अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। दोस्तों, bollywood के भाईजान यानी अभिनेता salman khan को कौन नहीं जानता है। इनकी शख्सियत से बच्चा बच्चा वाकिफ है। भाईजान के नाम से मशहूर salman khan ने इंडस्ट्री में अपना एक अलग ही रुतबा कायम किया हुआ है। करोड़ों की फैन फॉलोइंग के इकलौते मालिक salman khan के स्टारडम के चर्चे दुनिया भर में शुमार है। यूं तो sallu bhai की उम्र 50 साल से भी ज्यादा है, लेकिन दोस्तों इनकी पर्सनैलिटी ऐसी है कि 90 के दशक से लेकर आज की जनरेशन तक लोगों के दिलों पर इनका राज है। salman khan को एंटरटेनमेंट की दुनिया में काम करते हुए करीब 33 साल हो चुके हैं। करोड़ों अरबों की प्रॉपर्टी के मालिक है भाई ये, लेकिन बावजूद इसके ये बेहद डाउन टू अर्थ है। 75 रुपए से फिल्मी करियर की शुरुआत करने वाले salman khan आज एक फिल्म का 75 करोड़ रुपए लेते हैं। sallu bhai की नेटवर्थ अगर आपने सुन ली तो बॉस आपकी आंखें बाहर आ जाएंगी। लेकिन सवाल यह है कि रोजाना करोड़ों कमाने वाले salman khan इतना पैसा उड़ाते कहाँ हैं? अगर आप ये जानना चाहते हैं तो हमारे संग दोस्तों आखिर तक बने रहिए, क्योंकि आज हम आपको salman khan से जुड़ी हर वो बात बताने वाले हैं जिससे आप अनजान हैं। बहुत कम लोग जानते हैं कि salman khan का असली नाम अब्दुल रशीद सलीम salman khan है। लोग उन्हें प्यार से sallu bhai, भाईजान इन सब नामों से पुकारते हैं। इनकी उम्र 50 से ऊपर की भले ही है, लेकिन जोश और जज्बा 25 साल के उम्र के लड़के से भी ज्यादा है। बॉडी बिल्डिंग और स्विमिंग भाई इनका शौक है। उनके जैसी बॉडी पाना आज भी लाखों युवाओं का सिर्फ सपना है, जिसके लिए आज की जनरेशन घंटों जिम में पसीना बहाती है। इसके अलावा दोस्तों salman khan को दूसरों की मदद करना बहुत अच्छा लगता है। वो एक नेक दिल इंसान है। दोस्तों salman khan का जन्म 27 दिसंबर 1965 को मध्य प्रदेश के इंदौर में हुआ था। कहते हैं कि इनके पूर्वज अफगानिस्तान के रहने वाले थे, जो बाद में भारत आ गए और मध्य प्रदेश के इंदौर में रहने लगे। इनके पिता एक जाने माने स्क्रिप्ट राइटर हैं, जिन्होंने कई फिल्में भी लिखी हैं। salman khan के पिता सलीम खान ने दोस्तों दो शादियां की थी। पहली salman khan की मां सलमा खान से और दूसरी जानी मानी अभिनेत्री हेलन से। हेलन के दो बेटे हैं, जिसमें बड़े बेटे अरबाज खान है और छोटे सोहेल खान है और एक बेटी अलवीरा खान है। salman khan की छोटी बहन अर्पिता खान, जिनके बारे में कहा जाता है कि सलीम खान और salman khan ने अर्पिता, जिनकी मां की फुटपाथ पर ही मौत हो गई थी, उस अनाथ बच्ची को गोद ले लिया और फिर इन्हें खान परिवार का हिस्सा बनाया, लेकिन नाम उसका अर्पिता ही रखा और शादी भी हिंदू रीति रिवाज से ही की। आज salman khan को छोड़कर उनके सभी भाई बहनों की शादी हो चुकी है। दोस्तों कहते हैं जब salman khan अपने पिता यानी सलीम खान के साथ मुंबई पहुंचे तो उनके पास सिर्फ 60 रुपए थे। उस वक्त salman khan सिर्फ 6 साल के थे। शायद अब किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि एक दिन salman khan सुल्तान बनकर bollywood पर राज करेंगे, लेकिन उनकी जिद और जुनून और कुछ हद तक किस्मत ने आज उन्हें इस मुकाम पर खड़ा कर दिया कि वो bollywood ही नहीं, देश के सबसे रईस एक्टर्स में से एक है। salman khan की पढ़ाई दोस्तों सिंधिया स्कूल ग्वालियर में हुई, जहां वो अपने भाई अरबाज खान के साथ पढ़ते थे। उसके बाद की पढ़ाई उन्होंने मुंबई के बांद्रा इलाके में स्थित सेंट स्टैनिस्लॉस हाई स्कूल से की। क्योंकि उनका मन पढ़ाई की तरफ नहीं था, इसलिए दोस्तों जल्द ही उन्होंने पढ़ाई भी छोड़ दी और salman khan ने फिर फिल्मी दुनिया में कदम रखा। salman khan के शुरुआती करियर की बात करें तो उन्होंने फिल्मों में आने से पहले होटल ताज के एक इवेंट में बतौर बैकग्राउंड डांसर काम किया था, जिसके लिए उन्हें 75 रुपए मिले थे। सही सुन रहे हैं आप, ये salman khan की भाई पहली सैलरी थी। लेकिन दोस्तों आज की तारीख में उनकी संपत्ति लगभग 400 मिलियन डॉलर्स है, जो भारतीय रुपयों में करीब 3300 करोड़ रुपए से भी ज्यादा है, जिसके वो अकेले मालिक हैं। लेकिन दोस्तों salman khan के लिए सफर बिल्कुल भी आसान नहीं रहा।
शुरुआत की दुखदार और कई जगह से मिले रिजेक्शन के बाद वो यहाँ तक पहुँचे हैं। जैसा कि हमने आपको बताया दोस्तों, salman khan की पहली सैलरी पचहत्तर रुपए थी। उसके बाद वो कोका कोला एड में दिखाई दिए, जहाँ उन्हें सात सौ रुपए मिले। salman khan ने फ़िल्म बीवी हो तो ऐसी से अपने करियर की शुरुआत की थी। इस फ़िल्म में उन्होंने सपोर्टिंग एक्टर का रोल प्ले किया था। बतौर लीड एक्टर दोस्तों, उनकी पहली फ़िल्म सूरज बड़जात्या की मैंने प्यार किया थी। इस फ़िल्म ने salman khan को bollywood में एक नई पहचान दिलाई। वो लोगों और डायरेक्टर्स की नज़र में आए। salman khan की ये फ़िल्म दोस्तों समय सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्मों में से एक थी। इस फ़िल्म के लिए उन्हें बेस्ट एक्टर का फ़िल्म फेयर अवार्ड भी मिला था। salman khan की कमाई की बात करें तो सलमान उन स्टार्स में शामिल हैं जो अपनी फ़िल्मों के लिए 100 करोड़ रुपए तक की फ़ीस भी ले लेते हैं। लेकिन सिर्फ़ फ़िल्में ही भाईजान को इतना पैसा नहीं दिलाती हैं, बल्कि उनकी कमाई का ज़रिया प्रोडक्शन हाउस भी है। इसके अलावा वो एड्स के लिए तीन से चार करोड़ रुपए ले लेते हैं। फ़िल्म के अलावा बिग बॉस के लिए भी salman khan को करीब भाई तीन सौ करोड़ रुपए आसपास पे किए गए। इसके अलावा अवार्ड शो को होस्ट करने के लिए चार से पाँच करोड़ लेते हैं। टीवी पर आने के लिए sallu bhai लगभग ग्यारह करोड़ चार्ज करते हैं। और साथ ही किसी शादी में डांस वांस करना हो तब भी sallu bhai तीन से चार करोड़ रुपए ले लेते हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें, जब बिग बॉस सीज़न शुरू हुआ था, तब salman khan को एक दिन का ढाई करोड़ दिया जाता था। लेकिन आज बिग बॉस को होस्ट करने के लिए salman khan एक दिन का बारह से तेरह करोड़ वसूलते हैं। salman khan को उनकी दरिया दिली की वजह से bollywood का भाई माना जाता है। हम आपको बता दें, salman khan ने एक इंटरव्यू में ये बात बताई थी, मैं शादी करूँ या फिर ना करूँ, मेरे जाने के बाद मेरी प्रॉपर्टी का आधा हिस्सा ट्रस्ट को दान दिया जाएगा। अगर मैं शादी नहीं करता हूँ तो मेरी पूरी प्रॉपर्टी ट्रस्ट के नाम हो जाएगी। आइए अब जानते हैं salman khan आखिर इतना पैसा कहाँ उड़ाते हैं। दोस्तों, बढ़ती कमाई के साथ साथ salman khan ने इन्वेस्टमेंट भी शुरू कर दिया। इसके अलावा उनके महँगे महँगे शौक भी लोगों को हैरान करते हैं। वो ज्यादातर पार्टीज़ में पैसे उड़ाते हुए नज़र आते हैं। इसमें हर रोज खाने से लेकर पहनने में भी ये अच्छा खासा पैसा खर्च करते हैं। अपनी दमदार एक्टिंग से घर घर में अपनी पहचान बनाने वाले सलमान भाई के पास करोड़ों अरबों की प्रॉपर्टी है। उनकी आलीशान प्रॉपर्टी में सबसे पहला नंबर उनके घर का आता है। उनके घर को दोस्तों मुंबई का एक लैंडमार्क भी कहा जाता है। वो अपने पूरे परिवार यानी कि उनके पिताजी सलीम खान और उनकी माँ salman khan के साथ मुंबई के गैलेक्सी अपार्टमेंट में रहते हैं। सलमान का दोस्तों ये घर sea facing three storey apartment है, जिसका व्यू यार बेहद अच्छा है। salman khan के इस घर की कीमत दोस्तों लगभग 100 करोड़ रुपए बताई जाती है। पनवेल में दोस्तों salman khan का एक बेहद ही खूबसूरत फार्म हाउस है, जहाँ पर वो अक्सर पार्टियाँ करते हुए देखे जा सकते हैं। उनकी बर्थडे पार्टी भी अमूमन यही होती है। शानदार जिम, लैविश स्विमिंग पूल, अस्तबल और इसके साथ ही पाँच घोड़े भी यहाँ पे उनके पास हैं फार्म हाउस में। और इस फार्म हाउस की कीमत है दोस्तों करीब 80 करोड़ रुपए। दुबई में भी salman khan का एक शानदार घर है। उनकी ये प्रॉपर्टी बुर्ज खलीफा के पास दी एड्रेस डाउनटाउन में मौजूद है। इस प्रॉपर्टी की कीमत दोस्तों करोड़ों रुपए में है। महाराष्ट्र के गोराई में भी salman khan का एक फार्म हाउस है, जिसमें पाँच बेडरूम है, हॉल है, किचन है। इस सी फेसिंग बंगले में जिम, स्विमिंग पूल, थिएटर जैसी सुविधाएँ मौजूद हैं। इन सब के अलावा salman khan के पास अपना प्राइवेट यॉट है, जिसकी कीमत लगभग तीन करोड़ है।
सलमान ने ये यॉट 2016 में खरीदा था। यहाँ उन्हें प्राइवेट पार्टी और फैमिली गैदरिंग करते हुए देखा जा सकता है। वो कारों के इतने बड़े शौकीन है कि उनके प्राइवेट गैराज में तीन करोड़ की ऑडी आर एट, अस्सी लाख की ऑडी क्यू सेवन, सवा तीन करोड़ की Land Range Rover, Mercedes Benz GL class, Mercedes Benz S class, Audi A eight L, B M W X six और लेक्सस एक फोर सेवेंटी जैसी कारें हैं। सलमान को दोस्तों साइकिल चलाना बेहद पसंद है। वो कई बार मुंबई की सड़कों पर साइकिल चलाते हुए भी नजर आते हैं। सलमान खान की दोस्तों सलमान खान फाउंडेशन नाम की एक संस्था है जिसकी वैल्यू लगभग 235 करोड़ बताई जाती है। इसी संस्था के अंतर्गत सलमान ने अपने क्लोथिंग ब्रांड Being Human की शुरुआत की है, जो यंगस्टर्स के बीच बहुत पॉपुलर है। वहीं सलमान खान की अपनी प्रोडक्शन कंपनी है जिसका नाम सलमान खान फिल्म्स है, जहां वो बजरंगी भाईजान, भारत, दबंग थ्री और राधे जैसी कई फिल्मों का निर्माण भी कर चुके हैं। मौजूदा समय में उनकी फैन फॉलोइंग का ये आलम है कि गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर उनके चाहने वालों की भीड़ भई लगी ही रहती है। उनके फैंस की दीवानगी कुछ ऐसी है कि उनकी एक झलक पाने के लिए उनके जो फैंस है वो बेताब रहते हैं। कई बार तो ऐसा भी हुआ है कि सलमान खान को अपने फैंस से काफी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ा है। लीड रोल के तौर पर उनकी पहली फिल्म मैंने प्यार किया थी, जो कि बहुत ही बड़ी सुपरहिट फिल्म थी। उनकी फिल्म दोस्तों हम आपके हैं कौन ने सभी का दिल जीता है। तो वहीं सलमान का जो अभिनय था तेरे नाम में, उसकी काफी तारीफ हुई और उस फिल्म से उन्होंने सबको इमोशनल भी कर दिया था। आलम तो ये था कि सलमान खान का जो स्टाइल था बालों का, उस फिल्म में लोग वैसे ही फॉलो भी करने लग गए थे। हर गली में एक राधे दिखने लग गया था। इन सब के अलावा दोस्तों सलमान खान को दान पुण्य, दोस्ती और उनके अच्छे बिहेवियर के लिए भी जाना जाता है। इनकी संस्था की जो कमाई होती है उसका एक बड़ा हिस्सा बेसहारा बच्चों की शिक्षा, एजुकेशन और मेडिकल सुविधाओं में जाता है। कोरोना समय में भी सलमान ने जरूरतमंदों तक मदद पहुंचाई थी। इसके अलावा वो जरूरतमंदों की समय समय पर मदद करते रहते हैं। सलमान खान दोस्तों आज भी कुंवारे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि उनकी जिंदगी में किसी ने कभी दस्तक नहीं दी। आज भले ही वो किसी के पति नहीं है, लेकिन उनकी गर्लफ्रेंड की लिस्ट बहुत लंबी है। उनकी गर्लफ्रेंड्स में सबसे ज्यादा चर्चित रही है ऐश्वर्या राय। इन दोनों की शादी भी हो सकती थी, लेकिन ऐन मौके पर दोनों ने यह रिश्ता खत्म कर दिया। सलमान खान की गर्लफ्रेंड की लिस्ट में दोस्तों कैटरीना कैफ, सोमी अली, यूलिया वंतूर और एमी जैक्सन तक का नाम भी शामिल है। हालांकि शादी के बंधन किसी के साथ इनका बन नहीं पाया, पर हम ऐसी उम्मीद करते हैं कि एक नेक दिल इंसान और bollywood के भाईजान की जिंदगी में भी एक सच्चा साथी कभी न कभी दस्तक जरूर दे। फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो को यहीं समाप्त करने का समय हो चला है। आपको सलमान खान की कौन सी फिल्म सबसे अच्छी लगती है हमें कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो को लाइक और शेयर भी करना। आने वाली वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आपसे कभी भी कोई भी वीडियो मिस ना हो। हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अपना बहुत ख्याल रखें। Bye bye, take care.